पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा मघा नक्षत्र में पूरे दिन साम 8 बज कर 46 मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चाद पूर्वा फालवुनी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे मघा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी केतु हैं आज के जन में जातक सुंदर, धन्वान, माता पिता के भगत, स्वाहिमानी और हर सुख सुविधाओं से युख्त होते हैं ऐसे जातक अस्पस्टवादी, सहसी, मगर भावुक और सीग रही क्रोधित हो जाने वाले, हर कारे करने में ततपर्ता दिखाने वाले, उच्चस्तर की आजीविका प्राप्त करने के एच्छुख, गुप्त कारियों में लगे रहने वाले और उच्चविलासी होते हैं ऐसे जातक खाने पीने के शौकीन, मगर चिंता ग्रस्त, मन इस्थिती वाले और उन्नती में बार-बार बाधाओं के सिकार होते रहने वाले होते हैं जड़ी सहयोगी लगन रहा दसा ठीक रही, सूर्य और केतु की स्थिती अनकूल गही तो पून सफ़ा लोंगे चंदरमा आज भी सिंह रासी में ही चलते रहेंगे, जिसके राहिश्वामी सूर्य देव है मगर नक्षत्र पूरे दिन साम 8 बज कर 46 मिनट तक केतु का ही रहेगा जिससे साहस और आत्म विश्वास बना रहेगा, हर कारे करने के प्रती तत्पलता जाहिर होगी मगर मानसिक ग्यगरता हर कारे करने के प्रती जल्दबाजी अपने आपको और सुलक्षित महसूस करना और अनावसक भार दोड भी बना रहेगा आर्थे के सित्ती अनकूल कहेगी, विभागी अनिकारियों की सकारात्मक प्रेणा लाफ दिलाने वाली होगी पारिवारिक सुख सोहार में बिद्धी होगी और साम तक सफल महसूस करेंगे आज का राहुकाल दोपहर बारह बज़े से डेढ़ बज़े तक लगा रहेगा इस दोरान किसी नए काम या नए अनुबंध के लिए परहेज करें मेश राशी बाले जात्मों की कोशिस और रात मिश्वास से रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे तारगी छमता बढ़ेगी और नई कार योजनाओं का बिस्तार होगा साजे जारी सफल रहेगी आठिक लाफ सामाने रहेगा सरकारी सहयोग और पारिवार क्रेड़ा में थोड़ी कमी महसूस होंगी मगर अच्छे कामों में पूजी निवेस और बच्चों के भविस पर खर्च की संभावना भी बनती है कुश मामलों में आलस या अवरोध की स्थिति संभावित है बिद्याथी उर्जाबान महसूस करेंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा भावावेस को नियांतित करें और वाहन सावधानी से चलाएं चंद्रमा ब्रिश रासिस से चोथे भाव में चल रहे हैं बोधिक्षमता और प्रबल दिच्चा सकती आपके हर काम में मददगार सावित होंगे नई कारी ओजिनाओं का प्रस्तावल मिल सकता है साजेदारी सफल रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक्सिद्ध होगा संतान संबंदी चिंता दूर होगी मांगली कारेकरम के लिए समय अनकूल रहेगा मगर स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखे मीथुन राशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन सफलता दायक्सिद्ध होगा ब्यावसाइक पक्षिक अनकूलता बनी रहेगी सासन सवता वाधिकारियों का सहयोग जारी रहेगा आपके प्रयास और आपनिश्वास से आखिक निवेश की कई लावकारी वजनाए सामने आएंगी पारिवारी प्रयणा और पत्मी की सलाह लावदायक सिद्ध होगी मगर आपसी सामन्जस्त में ताल मेल में कमी संभव है सास समन्दी सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रत्योगता में सफलता संभावित है संतान समन्दी सो समाचार मिल सकता है और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा करकराशिके जातक मानसिक रूप से खुश और उत्साहित महसूस करेंगे नकारात्मक विचार और ध्रमात्मक इस्तितिक खत्म होगी आथिक लाग के कई आउसर मिलते जाएंगे सामाजिक दाई तो बढ़ेगा और सम्मानित किये जाएंगे चंद्रमा का केतु के नक्षत में होना आथिक उन्नती और नई कारी ओजनाओं के विस्तार में सहायक होगा संतान संबंधी चिंता दूर होगी और आथिक पक्ष अनकूल रहेगा सिच्छा पत्योगता के छेत में सफलता मिलेगी साजेदारी के कामों में सावधानिया पेक्षित है सत्रुपक्स दबा रहेगा पारिवारिक सुख संतुष्टी महसूस करेंगे मगर बाहन सावधानि से चलाएं शिंगरासि के जातक मानसिक रूप से उर्जाबान महसूस करेंगे और अचनात्मक्रिया सिल्ता बनी रहेगी मगर स्वास संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए खास तोर से पेट संबंधी मामलों में दिक्कत हो सकती है ब्यावसाई का नुकूलता आर्थिक लाव के लिए प्रेडित करेगी और नए लक्ष निर्धारित होंगे संबंधीत मामलों में अचाना के यातरा का योग बनता है आर्थिक निवेश के लिए समय नुकूल है नीजी संबंध प्रगार होंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा घरेलू संसाधनों में ब्रिद्धी होगी और सिच्छा प्रत्योगता में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें कन्यारास के जात्कों के लिए ब्यावसाई कुर्देशों की पूर्ती में लाव के साथ संसाधनों पर निवेस और संबंध नित मामलों में यातरा संभावित है चंद्रमा बार हमें भाव में चल रहे है और अत्य आत्मिश्वास महसूस होगा और बात बात पर तर करने की प्रवरिती बढ़ी रहेगी भाविश्व में अपने कारेचेत में सफल रहेंगे सकारात्म प्रयास से पुरुन नती के आउसर मिलेंगे मित्रों वा सहयोगियों से अनिकुलता बनी रहेगी आथिक पक्ष मजबूत रहेगा धर्मकरों और मित्रों पर खर्च संभावित है शिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें और स्वास संबंजी सावधानी बनाए रखें साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं तूला राश के जात्मों के वाणी पर संयम आवशक है रुके हुए काम संपन्न होंगे व्यावसाइक उद्यसों की पूर्टी में आ रही रुकावतें खत्म होंगी मगर मन का अंतवदंद आपके कारशेत और उज्यासतर को प्रभावित कर सकता है चन्द्रमा केतु के नक्षत में चल रहे है अच्छे काम में वित्य निवेश के लिए सहियोग मिलता जाएगा नीजी निवेश लागडायक रहेगा आर्थिक लेंदेन वा महत्पुन कावजातों को अध्यान से पढ़कर उसका निक्टारा करना चाहिए संतान समन्न ही अनकूलता बनी रहेगी अध्यान अध्यापन में आज का दिन सफलता दयक सिध्ध होगा प्रियास जारी रखें बृष्चिक राशी वाले जात्कों के नीजी मामलों में आ रही रुकावटें खत्म होगी मन का अंत्वर्दंद कम होगा उर्जास्तर में बृद्धी होगी और कारेच्छेत के विकास और उत्थान की मानसिता बनी रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होगे और अलिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नवीन कार्योजिनाव और साजेदारी के लिए समय अनकूल है अपनी क्रिया सिल्ता को हर हाल में बनाए रखे हैं सिच्छा प्रत्योगता में मेहनत करनी पड़ेगी आर्थिक पक्ष सामाने रहेगा पारिवारिक गायत की पूर्ती होगी नीजी निवेश के लिए आज का भी ननकूल रहेगा और वयवाहिक मामले पलिभूत होंगे धनु राचिवाले जात्कों के लिए आथिक पक्ष मजबूत होगा ब्यावसाइक संसाधनों में प्रिध्धी होगी रुके हुए सरकारी कामकाज संपन होगे और लाव के इस्तिती बनी रहेगी बहुत धिक चम्ता का भिकास होगा और पारिवारिक प्रेणा लावदायक रहेगी नए प्रस्ताव सामने आएंगे साजेदारी सफल रहेगी मकर वाणी पर नियांत्रन और साथ संबंदी सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी और संतान संबंदी मामलों में सही योग मिलता रहेगा नयायाला या वादिबाद संबंदी मामले अनकूल रहेंगे धार्मिक भावना में बिद्धी योगी और देव दर्शन के योग बनते हैं मकर राजिके जात्मों की सक्रियता बनी रहेगी और कारी योजनाओं में सफलता हासिल होगी आथिक लाफ सामाने रहेगा मगर स्वभाव में उगृता को नियांतित रफना चाहिए सासन सत्ता और अविकारियों का सहयोग मिलता रहेगा कार एक्षे से सम्बनित यात्रा संभावित है चंद्रमा आठवें चल रहे हैं कभी कभार संतान संबंदी चिंता मन में नकार आत्मक भावों का आना कारियों में रुकावट और रात विश्वास में कमी की संभावना बनती है सच्छा प्रद्योगता में सफलता मिले ही अपने स्वास पर आवस्यक सावधानी बनाये रखें और वाहन सावधानी से चलाएं कुम्भरासि के जात्मों के लिए आज की सुरुवात भाग दोड उतावलापन मगर दिढ़ि आत्मदिश्वास और सकारात्मक मानसिक प्रभाव से होगी रचनात्मक प्रयासों में ब्रिध्योगी नई कारी वजनाओं में कुछ बिश्यों पर प्रयास सफल रहेंगे आठिक वक्ष अनकूल रहेगा धन संबंधी मामलों में अचानक लाव संभव है साजेदारी सफल रहेगी और रुके हुए काम संपन होंगे सासन सत्तावा भिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा सफलता संभावित है और वयवाहित मामलों के लिए आज का दिन अनपूल रहेगा मीम राशिवाले जात्कों की दिन्चर्या सामाने रहेगी चंद्रमा के छठों और केतु के नक्षत में होने से मानसिक जगरता नकारात्मक विचानों का पैदा होना और कारेच्षित में लापरवाही की प्रवृत्ती बनी रहेगी आत्विश्वास और सक्रियता प्रभावित होने से रचनात्मक कारियों में बाधा संभावित है हलाकि सुक संतुष्टी बनी रहेगी ब्रावसाई कनकूरता और आर्थिक अक्ष आपकी क्रिया सिल्ता के उपन निभर करेगा विभागी अधिकारियों से सहयोग वाधान लाव मिल सकता है अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और साथ हिस्वास संबंदी वी से सावधानी बनाए रखें और वहाँ सावधानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही कल फिर निलेंगे ओम नमाशिवायर